महिला मुखिया के आशिक संग फरार होने का मामला अभी शांत नहीं हुआ था कि नालंदा में एक नेताजी की दिल्लगी का मामला सामने आ गया। नालंदा की यह लव स्टोरी पूरे क्षेत्र में चर्चा का विषय बना हुआ है। चुनाव प्रचार के दौरान नेताजी पास के ही गांव में वोट मांगने गए, लेकिन उन्हें क्या पता था कि वो गांव की ही लड़की को दिल दे बैठेंगे। नेताजी वोट मांगने गए हुए थे, लेकिन वो अपना दिल दे दिए। चुनाव प्रचार के दौरान दोनों के प्यार का परवान ऐसा चढ़ा कि नेताजी तो चुनाव में जीत नहीं पाए, लेकिन वो अपने प्यार को हासिल कर लिए। आपको बता दें कि चुनाव प्रचार के दौरान दोनों का मिलने का सिलसिला चलता रहा। एक दिन दोनों को गांव वालों ने देख लिया और फिर क्या था, नेताजी की पकड़कर शादी करवा दी। आपको बता दें कि दोनों चोरी छिपे मिलते थे, घंटों मोबाइल पर बातें होती थी। इस बात का पता जब लड़की के परिजनों को लगा तो दोनों की बातचीत पर लड़की के परिजनों ने पाबंदी लगा दी। इसके बावजूद भी दोनों मौका पाकर मिलते और बातचीत किया करते थे। इस पर जब सख्ती बढ़ी तो दोनों घर से फरार हो गए। फिर दोनों को पटना में एक साथ पकड़ा गया। जब परिजनों ने लड़की को घर ले जाने का प्रयास करने लगे तो दोनों गांव जाने से साफ मना कर दिया। काफी मान मनौल के बाद दोनों गांव पहुंचे और पहुंचते ही मंदिर में दोनों की शादी करवा दी गई। आपको बता दें कि जो नेताजी थे उनका नाम रविकांत बताया जा रहा है। वो पंचायत चुनाव में खड़ा हुए थे, सरपंच पद का उम्मीदवार थे। लोगों से वोट मांगने के लिए वो घर घर प्रचार करने जाया करते थे। वोट मांगने के दौरान रविकांत अपना दिल दे बैठा। काजल भी उसे पसंद करने लगी। दोनों के बीच बातचीत शुरू हुई और चोरी छुपे मिलने का सिलसिला भी जारी हो गया। लेकिन नेताजी सरपंच का चुनाव तो हार गए, लेकिन अपनी प्रेमी काजल को वो पा लिए। Bureau report, live Bihar.